स्वागत है आपका AJAK फूड में। आज हम बनाने जा रहे हैं Aloo pyaz के पकौड़े। इसके लिए हमने कुछ 300 साढ़े तीन सौ ग्राम आलू लिए हैं, बड़े-बड़े आलू, और उनको काट लिए हैं। आलू को अच्छी तरह धो, अच्छी तरह धो के और उसको काट के हमने रख लिए हैं। इसी तरह से प्याज को भी हमने धो के अच्छे से काट के उसके स्लाइसेस काट के रख लिए हैं। तो ये बड़े ही क्रिस्पी बनेंगे। इस तरह से हमने ये, हम इसमें भी केवल आलू और प्याज के बना रहे हैं, ठीक है गाइस। तो इसके लिए सारे पीसेस काट के रख लिए गए हैं, धो के काट के रख लिए गए हैं। काटने से पहले धोना है, धोने के बाद, काटने के बाद नहीं धोना है। और एक कटोरी हमने ली है बेसन। बेसन कोई सा भी ब्रांड का ले सकते हो, हमने राजधानी बेसन लिया है, आप कोई से भी ब्रांड का ले सकते हैं।
Amazing! Amazing!
और इसके अलावा हमें जो मेन चीज़ है, बेसन के साथ साथ
यहाँ पे मैंने एक चम्मच पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्ची
मसाले मेन होते हैं, तो इसमें हम लेंगे हल्दी, मिर्च और धनिया। ये एक एक चम्मच हमने
इसमें डाल देंगे।
ले लिया है और इसे हल्दी, बेसन में हम अच्छे से मिला लेंगे और मिला के इसका पेस्ट बना लेंगे इस तरीके से।
इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। वीडियो में बने रहिए।
ये हम अच्छी तरह इसमें मिला लेंगे, हल्का सा पानी डाल के इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। और इसी में हम अपने सारे आलू और प्याज, नमक स्वाद अनुसार, जो भी नमक हल्का ही रखेंगे क्योंकि पकोड़े के साथ हम कोई चटनी वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। और कढ़ाई में जब तक हम जो है तेल गर्म होने के लिए मस्टर्ड ऑयल या रख देंगे। और ये हमारे गर्म शुरू हो चुका है। हमने जो पेस्ट तैयार किया उसके अंदर हम डालते जाएंगे और हमारे ये पकोड़े इस तरीके से बनके तैयार हो जाएंगे। ये हमने कुछ डाल दिए हैं, जब तक ये दोनों साइड से ब्राउनिश कर लेना है, आगे पीछे दोनों साइड से ब्राउनिश करके इसे बाहर निकाल लेना है और ये खाने के लिए तैयार हो चुकी है। आप ऐसे लेते जाइए और लगाते जाइए और इस तरीके से आप सारे अपने पकोड़े तैयार कर लीजिए। I hope video आपको पसंद आई होगी गाइस। तो वीडियो शेयर कीजिए और इसे ट्राई ज़रूर कीजिए। ये देखिए पकोड़े बनके तैयार हो चुके हैं। ओहो हो।